नमस्कार दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप? एक बार बताइए सभी लोग, मुझे कमेंट दिख नहीं रहा है, एक बार बताइए, कमेंट एक बार सामने दिख नहीं रहा, एक बार बताइए। बहुत सुंदर। चलिए एक बार सभी लोग बताइए, सब कुछ ओके? क्या आवाज ओके आ रही है? बिल्कुल सर, बहुत सुंदर। क्या आवाज ओके है? चलिए, बड़े तमाशों से गुजरी है मेरी वो जिंदगी। क्या बात है, अभी मेरे सामने से वो पॉपअप हट गया, अब मुझे दिखेगा, गायब हो गया। चलिए कोई बात नहीं। सर जी नमस्कार, नमस्कार, नमस्कार। फाइनली आप हैं दर्शन भाग्य हमारे। बिल्कुल बीच में थोड़ा सा मैं बिजी हो गया था जीवन में। से सबको नमस्कार। गुरु जी सब बढ़िया, आनंद कुमार कह रहे हैं सब बढ़िया। चलिए पलवल ब्रांच से बहुत बढ़िया जी। किसी को कोई डाउट? आवाज क्लियर है? चलिए लव you भाई, लव you entertainment. चलिए, और एक आपको सूचना मैं दे दूं, एक मैं सूचना आपको दे दूं, ध्यान से सुनना, कि जो हमारी क्लास है, ध्यान से सुनना, अब जो हमारी अगली क्लास होगी, यानी जो चार तारीख को मेरी अगली क्लास होगी, वो अब सुपर फास्ट क्लास होगी। सुपर फास्ट क्लास का मतलब यह है कि मैं जल्दी जल्दी क्वेश्चन कराऊंगा, आज से नहीं, जो अगली क्लास है। तो ये मेरा जो एलपीएस है उसको अभी कुछ दिन रोकेंगे। और आपको एक और मजे की बात बता दूं, मेरी किताब लगभग पंद्रह बीस दिन में आपको आ जाएगी एलपीएस की। और अगली एलपीएस जो अगली जो मेरी क्लास है वो सात आठ क्लास सुपर फास्ट क्लास के नाम से जानी जाएगी, सुपर फास्ट क्लास के नाम से जानी जाएगी। चलिए, कार्ड दिला दो सर जी, नीरज दहिया कह रहे हैं कार्ड दिला दो जी, बिल्कुल दिला देंगे जी, आप दर्शन तो दीजिए। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने, आपके सामने भाई साहब पहला क्वेश्चन है और इसका जवाब दो सेकंड भी नहीं लगना चाहिए, जल्दी बताइए। ये क्वेश्चन अभी लेटेस्ट पेपर में आया हुआ है कि इनमें से कौन सा कथन गलत है। सबसे पहले मेरे लाल आपको यह डिसाइड करना होता है कि पूछ क्या रहा है गलत।
अलबरूनी गजनवी के साथ भारत आया था। हाँ आया था, नो डाउट आया था गजनवी। अगर आप गजनवी देखोगे तो गजनवी का 1000 या 1001 से लगातार, लगातार तो नहीं कहेंगे, 1027 तक 17 आक्रमण हुए। 1027 तक 17 आक्रमण हुए। लास्ट एक, 1027 था जाटों के खिलाफ, भेरा का युद्ध या सिंध का युद्ध। जब गजनवी भारत आया तो गजनवी के साथ, ध्यान से सुनना मेरे लाल, गजनवी के दरबार में 4 कवि थे जिनको हम फूफा के नाम से जानते हैं। फिरदौसी, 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 जिनकी किताब है शाहनामा, शाहनामा। एक उतवी जिसका नाम है तारीख ए यामिनी, किताब है तारीख ए यामिनी, किताब है उनकी। एक फारूकी, कोई खास किताब नहीं है। और एक अलबरूनी। अलबरूनी ऐसा व्यक्ति है जो भारत गजनवी के साथ आया था और इसी की किताब है किताब उल हिंद, किताबुल हिंद। और किताब उल हिंद इसी की किताब है। उसी किताब में उसने सोमनाथ मंदिर का भी जिक्र किया है। भाई साहब, सोमनाथ मंदिर को तोड़ लूटने वाला 1025 में गजनवी ही तो था, इनका मालिक ही तो था। तो सोमनाथ मंदिर इसके सामने ही टूटा अलबरूनी के, चूंकि ये भारत साथ में आया था, तो इस किताब में उसने सोमनाथ मंदिर का जिक्र किया है। तो भाई सोमनाथ मंदिर का भी जिक्र किया है और गजनवी के साथ भी भारत आया है। अलबरूनी मोहम्मद गौरी के साथ आया है। ना बाबा ना, गौरी के साथ नहीं। अगर आप गौरी कहोगे, गौरी कहोगे तो याद रखना मेरे लाल, गौरी के साथ भारत आए थे ख्वाजा चिश्ती, ख्वाजा मैनुद्दीन चिश्ती, मैनुद्दीन चिश्ती, ये आए थे गौरी के साथ, मैनुद्दीन चिश्ती। तो गौरी के साथ अलबरूनी तो नहीं आया है, नहीं आया है, नहीं आया, नहीं आया, नहीं आया। अलबरूनी की किताब उल हिंद है जिसको भारत का दर्पण कहते हैं, बिल्कुल कहते हैं, क्योंकि भारत का इतिहास, भारत की ज्योग्राफी, भारत की इकोनॉमिक्स सभी का वर्णन किया है। अलबरूनी की किताब में सोमनाथ मंदिर का जिक्र है, बिल्कुल है भाई साहब, सोमनाथ मंदिर का जिक्र है। ये है सोमनाथ सोमनाथ मंदिर? सोमनाथ मंदिर का आजाद इंडिया में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने डिजाइन तैयार किया था। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने प्रभाकर कुमार से डिजाइन बनवाया था, प्रभाकर कुमार से सरदार वल्लभ भाई पटेल। उन्नीस सौ पंचानवे में शंकर दयाल शर्मा ने इसको राष्ट्र को समर्पित कर दिया, राष्ट्र को समर्पित कर दिया शंकर दयाल शर्मा ने। और यह भी घोषित कर दिया भारत का प्राइम मिनिस्टर ही इसका अध्यक्ष होगा ट्रस्ट का। तो सोमनाथ मंदिर का वर्तमान अध्यक्ष जो हैं वह तुम्हारे आपके क्या नाम है, प्रधानमंत्री मोदी जी हैं। प्रधानमंत्री नमस्कार जी, सबको नमस्कार, सबको नमस्कार। तो याद रखना ये अपना सोमनाथ मंदिर है। तो अलबरूनी ने इसका जिक्र किया था। भाई साहब इस सोमनाथ मंदिर को याद रखना अलाउद्दीन खिलजी ने भी तोड़ा था इसको भाई साहब, इसीलिए तो इनका नाश हुआ, खपीटरों का नाश होना चाहिए था। अलाउद्दीन ने भी तोड़ा भाई साहब, गजनवी ने भी लूटा है, और भाई साहब औरंगजेब ने भी इसको तोड़ा है। औरंगजेब ने, अच्छा हुआ भगवान ने नाश कराया इनका, नाश पीटा इनका। और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने आजादी के बाद इनका जीर्णोद्धार कराया और शंकर दयाल शर्मा ने इसको राष्ट्र को समर्पित किया और प्रधानमंत्री को ट्रस्ट का अध्यक्ष बनाया। तो भाई साहब ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन दूसरा विकल्प शत प्रतिशत गलत है। चलिए बताइए। हेलो मेरे लाल, हाँ सत्रह सौ छह में, अरे क्लियर, हाँ बिल्कुल बिल्कुल ले आऊंगा भाई साहब, क्लियर है भाई साहब? अरे रोक दे मित्र, चल दे, जल्दी बताइए। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, अरे वाह। चलिए तैयार हो जाइए मेरे लाल। ये अलबरूनी है भाई साहब, अलबरूनी। ये भाई साहब एक और बात बता दूं, पहला मुस्लिम है भाई साहब, ये पहला मुस्लिम जिसने पुराणों को पढ़ा था भाई साहब, जिसने पुराणों को पढ़ा था भाई साहब, क्योंकि इसको संस्कृत भी आता था, संस्कृत भी आता था भाई साहब। उज्बेकिस्तान का था ये, पुराणों को भी पढ़ा है भाई साहब इसने। पहला मुस्लिम जिसने पुराणों को पढ़ा, अलबरूनी। अलबरूनी, अलबरूनी का जन्म उज्बेकिस्तान में हुआ है भाई साहब, उज्बेकिस्तान में, किस्तान में। मरा जरूर है गजनी में, ये गजनी में भाई साहब ये। चलिए दो सेकंड का क्वेश्चन आपके सामने, दो सेकंड का क्वेश्चन आपके सामने। ये बताइए सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट का, सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष कौन होता है? कौन होता है अध्यक्ष? अध्यक्ष कौन होता है? आंसर, आंसर जल्दी जल्दी। सो अरे बहुत बढ़िया, पवन, पवन ने आंसर किया पीएम होता है भाई साहब। हे भगवान, ये तो बड़ा तेज चल गए। अब मैं, पवन ने बताया था, ये कंफर्म है, पवन ने बताया था, ये कंफर्म है। चलिए Question No. 02, ये क्वेश्चन लेटेस्ट सवाल है भाई साहब, लेटेस्ट सवाल है ये, अभी लेटेस्ट पेपरों में आया है, रेलवे के, रेलवे के लेटेस्ट पेपरों में आया है भाई साहब। मिलिंद पन्हो किताब नागसेन ने लिखा है, बिल्कुल लिखा है भाई साहब। मिनांडर के ऊपर किताब है, मिनांडर, मिनांडर के ऊपर किताब है ये, मिनांडर के ऊपर, ठीक है। मिलिंद पन्हो नागसेन ने लिखा है, बिल्कुल ठीक है। बुद्ध चरित्र किताब अश्वघोष ने लिखा है, बिल्कुल ठीक आंसर है भाई साहब, अश्वघोष ने। अश्वघोष के एक साथी थे वसुमित्र या वसुबंधु, वसुबंधु, वसुबंधु इनके मित्र थे, और इन्होंने अभिधम्म कोश नामक किताब लिखी है वसुबंधु ने। ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। यही दोनों बौद्ध धर्म के चौथे संघ में शामिल थे कनिष्क के साथ। कनिष्क के साथ, कनिष्क तो राजा था और ये लोग अध्यक्ष थे, ये और ये चौथे समागम में जो कश्मीर में हुआ था उसके ये लोग अध्यक्ष थे, वसुबंधु या वसुमित्र और अश्वघोष। अश्वघोष ने किताब लिखी है बुद्ध चरित्र, ठीक है। वसुबंधु ने अभिधम्म कोश किताब लिखी है भाई साहब, बिल्कुल ठीक आंसर है। अगला देखते हैं, सारिपुत्र प्रकरण। सारिपुत्र प्रकरण कल्हड़ की किताब है ना बाबा ना, कल्हड़ की किताब है राजतरंगिणी, राजतरंगिणी। और राजतरंगिणी में कश्मीर का जिक्र किया गया है, कश्मीर का। और यह भी जिक्र किया गया है कि अशोक का एक पुत्र था जालौक, जो कश्मीर का राजा था। यह भी जिक्र किया गया है अशोक बौद्ध धर्म के साथ साथ शिव का भी उपासक था। इसी किताब में बात किया गया कल्हड़ के राजतरंगिणी में। तो भाई साहब कल्हड़ की किताब राजतरंगिणी है, सारिपुत्र प्रकरण नहीं है। सारिपुत्र प्रकरण तो अश्वघोष की किताब है, अश्वघोष की भाई साहब, अश्वघोष की किताब है ये। ये कल्हड़ की किताब हो ही नहीं सकता, कल्हड़ की किताब हो ही नहीं सकता, कल्हड़ की किताब हो ही नहीं सकता। ये राजतरंगिणी कल्हड़ की किताब है। मिनांडर की, मिनांडर के ऊपर नागसेन ठीक है, बुद्ध चरित्र अश्वघोष ठीक है, अभिधम्म कोश वसुबंधु ठीक है, सारिपुत्र प्रकरण गलत है क्योंकि अश्वघोष ने लिखा है, कल्हड़ ने नहीं लिखा। कल्हड़ की किताब तो राजतरंगिणी है जिसमें कश्मीर का जिक्र है, कश्मीर का जिक्र है। क्लियर? अरे बता दो मित्र, चलिए दो सेकंड का क्वेश्चन, तैयार हो जाओ। दो सेकंड का क्वेश्चन, ये बताओ, दो सेकंड का क्वेश्चन कि ए, अगर पेपर में क्वेश्चन आता है कि किस एक व्यक्ति ने आजादी के समय उस नए आज या नए सोमनाथ मंदिर का डिजाइन करवाया था, उन्नीस सौ सैंतालीस में आजादी के समय किसने नया डिजाइन तैयार करवाया था? वॉइस प्रॉब्लम आ रही है? नहीं आ रही है, बिल्कुल क्लियर। किसने, किसने भाई साहब? पहला ही आंसर आ गया, आलोक श्रीवास्तव। आलोक श्रीवास्तव कह रहे हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल, बिल्कुल आंसर है भाई साहब। अभी बिहार पीसीएस का पेपर हुआ है भाई साहब, बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन, कल हुआ था, कल हुआ था। कुलदीप सर को राम राम जी। बिल्कुल द बुक शॉप पे स्टडी स्टैटिक जीके की किताब है, बिल्कुल भाई साहब। साउंड कट नहीं हो रहा है, बिल्कुल भी नहीं हो रहा है, झूठे। तो आप लोग भाई साहब समर्थन देते रहे। कल यूपी पीसीएस, बिहार पीसीएस का पेपर हुआ, पेपर डाउनलोड करना पहली बात तो, और क्वेश्चन मिला लेना इतिहास का, क्वेश्चन मिला लेना इकोनॉमिक्स का। और आप लोग ना भाई साहब करंट अफेयर का मिला लेना क्वेश्चन। कल पेपर हुआ था। पांडे सर आप इतने प्यारे क्यों हो और आपको हक नहीं है इतने हैंडसम। भाई साहब कुलदीप सर ये तो आपका बड़प्पन है, जब से आपका साथ मिला है हम ऐसे ही खूबसूरत हो गए हैं। चलिए बड़ी खूबसूरत लाइन, चलिए इसका आंसर कीजिए भाई साहब, मिलान कीजिए, सही मिलान कीजिए, सही मिलान कीजिए भाई साहब। दो सेकंड का क्वेश्चन है, सही मिलान करो। You are genius sir जी, आप लोग का प्यार है भाई साहब। दो सेकंड का क्वेश्चन है, मिलान करिए। लेटेस्ट क्वेश्चन ये, लेटेस्ट। देखो जब भी पेपर में आए ओलेरी कल्चर, कुछ नहीं आंसर करना। ओलेरी, ओलेरी का मतलब होता है जमीन पर बिखर कर, जमीन पर बिखर कर, जमीन पर बिखर कर। और जमीन पर खीरा बिखरता है, जमीन पर पेठा बिखरता है, जमीन पर ककड़ी बिखरता है, जमीन पर तरबूज बिखर के होता है भाई साहब, तो जमीन पर टमाटर बिखर के होता है भाई साहब। उस खेती को ओलेरी कल्चर कहते हैं। बिल्कुल भाई साहब देखते हैं क्या आंसर है, देखते हैं क्या आंसर है। ओलेरी कल्चर जमीन पर बिखर कर होने वाली खेती, यानी एक का दो। वर्मी कल्चर, ओ भाई साहब वर्मी, केचुआ, केचुआ, केचुआ।
केचुआ। और भाई साहब किसान का मित्र, रोक दे मित्र, किसान का मित्र या किसान का मित्र केचुआ होता है। भाई साहब केचुआ किसान का मित्र होता है, याद रखना। सांप मत कह देना, सांप तो एक बार I love you so much, भाई साहब आदमी साफ, आदमी साफ, किसान का सांप नहीं। तो वर्मी कल्चर केचुआ। जब पेपर में आए मारी तो याद रखना समुद्री जीवों का संरक्षण करना। भाई साहब हम लोग घूमने जाते हैं गोवा, हम लोग घूमने जाते हैं कहीं इधर बीच ओच पे, तमाम जगहों पे। नमस्कार भाई साहब। तो हम लोग क्या करते हैं, खाते हैं लेज, पॉलीथीन गिरा देते हैं, खाते हैं लेज, पॉलीथीन फेंक देते हैं समुंदर में। भाई साहब ये जो जीव है ना वो खा लेते हैं, उनके गले में फंस जाता है और वो तड़प तड़प के मर जाते हैं। तो सरकार ने उनको बचाने के लिए मारी कल्चर अपनाया है, मारी कल्चर। तो अगर आप कहीं गंदगी फै-, फैलाओगे तो सरकार मारेगी। मारी कल्चर, समुद्री जीवों को बचाना, समुद्री जीवों को बचाना। और भाई साहब एक होता है मोरी कल्चर, मोरी, मोरी, मोरी कल्चर। मोरी कल्चर होता है सहतूत की खेती करना, सहतूत की खेती, सहतूत की खेती करना। और इसी सहतूत के पेड़ पर के रेशम के कीड़े छोड़े जाते हैं, जिसको सिल्वी कल्चर बोलते हैं, सिल्वी कल्चर। तो सिल्वी कल्चर आएगा तो के, रेशम के कीट छोड़ना, मोरी कल्चर आएगा तो सहतूत का पेड़ लगाना, मारी कल्चर आएगा तो समुद्री जीवों को बचाना, अगर आएगा ओलेरी कल्चर जमीन पर फैलाकर खेती करना, और जब आएगा वर्मी कल्चर तो केचुए की खेती, वर्मी कल्चर तो केचुए की खेती। क्लियर? अरे क्लियर भाई साहब, मारी समुद्री जीवों को बचाना, ये सहतूत की खेती। अरे क्लियर? हेलो हेलो गोहाना से नमस्कार, पूजा पांचाल जी नमस्कार आप लोग का। तो ये बताइए भाई साहब यार लाइक इतने कम, यार लाइव इतने और लाइक इतने कम, ये आप लोगों का से ये उम्मीद नहीं था भाई साहब। और आप लोगों का शेयर बनता है भाई साहब। और दूसरी बात, अगर आप लोग हम लोगों से प्यार करते हो, गैलेक्सी से प्यार करते हो, गैलेक्सी से अगर सीख रहे हो, तो भाई साहब क्लास का आप लोग जिस दिन भी क्लास हो, यूट्यूब पर जाओ, वहां पर थंबनेल बना हुआ है, स्टेटस तो लगा सकते हो, स्टेटस तो लगा सकते हो, शेयर तो कर सकते हो। मतलब आप लोगों से ये उम्मीद नहीं होती है यार, मतलब लाइक तो बनता है यार, स्टेटस तो बनता है यार। चलिए, बड़ी उम्मीद है भाई साहब आप लोगों से।
चलिए ये सारा क्लियर हो गया। दो सेकंड का क्वेश्चन तैयार रखना भाई साहब, दो सेकंड का क्वेश्चन। रेशम के कीट, रेशम के कीट की खेती क्या होती है? क्या जल्दी बताओ। रेशम के कीट, रेशम के कीट जल्दी बताइए। रेशम के कीट, सिल्वी इंटरटेनमेंट ने कहा सिल्वी कल्चर, बहुत बढ़िया भाई साहब, सिल्वी कल्चर बहुत बढ़िया। चलिए आंसर कीजिए। बहुत फेमस क्वेश्चनों में से एक, बहुत सब जीत गए भाई साहब, मैं किस किस का नाम लूं। कहते हैं ना, खुदा ने उतारा तुझे इस जमी पर, मैंने सारी उम्र गुजार दी तुझे पाने में, यूं इल्जाम लगाते हो तुम मेरी उस प्रेम का, अब मैं किसको बताऊं अपनी इस जिंदगानी में। तो मेरे लाल जल्दी बताइए, लेटेस्ट क्वेश्चन, बिल्कुल लेटेस्ट क्वेश्चन है भाई साहब ये। चलिए बुगजोई, ध्यान से सुनना भाई, एक पेपर में आएगा जंदोवेस्ता, जंदोवेस्ता, एक पहले याद रखो, एक आएगा जंदोवेस्ता और एक आएगा बोगजोई, बोगजोई या बोगजकोई, बोगजोई, या आएगा बोग्जकोई या आएगा बोगजोई, एक के चीज है भाई साहब। जंदोवेस्ता ईरान की सरकारी किताब है, ईरान का ऑफिशियल बुक है भाई साहब, जंदोवेस्ता किताब है। और बुगजोई एक जगह है ईरान का और एक अभिलेख है। अभिलेख का मतलब होता है पत्थरों पर लिखा हुआ, एक जगह है, एक अभिलेख है। इस किताब से भी पता चलता है वेदों के बारे में, देवी देवताओं के बारे में, आर्यों के बारे में। और यह भी पता चलता है कि आर्य मध्य एशिया से होकर भारत आए थे, इस किताब से पता चलता है। और बोगजोई के अभिलेख से पता चलता है कि आर्य मध्य एशिया से भारत गए थे, मध्य एशिया होकर भारत गए थे, और देवी देवताओं के बारे में जिक्र करता है। यह अभिलेख है, यह किताब है। तो मध्य एशिया और तिब्बत ना बाबा, यह एक अभिलेख है जिसमें वैदिक काल के देवी देवता, हाँ, सामवेद के बारे में ना, अर्थवेद ना, एक पर्टिकुलर वेद के बारे में नहीं, देवी देवताओं के बारे में, देवी देवताओं के बारे में। क्लियर? अरे क्लियर? हेलो हेलो हेलो, बड़ी सुंदर बात है भाई साहब।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बुक रिव्यू जी नमस्कार, सुमित जी नमस्कार। चलिए आइए मैं वो अभिलेख आपको दिखाता हूं। अभिलेख ये है, ये वो अभिलेख है, बुगजोई का अभिलेख। और भाई साहब जो मेरी क्लास है अब 4 तारीख को, 4 अक्टूबर को, वो सुपर फास्ट क्लास है भाई साहब। लगभग इतिहास के 50 से 60 क्वेश्चन वहां कराऊंगा और ऐसे लगभग 10 क्लासेस आएंगी जो सुपर फास्ट होंगी, ठीक है, सुपर फास्ट होंगी वो क्लास। चलिए अब बताइए, ये क्वेश्चन बड़ा फेमस है, ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा फेमस है। समाल से नमस्कार जी, बड़ा ही फेमस क्वेश्चन है। देश में सबसे पहले जिस मानव प्रतिमाओं की पूजा की गई थी, ओए होए क्या बात है, ध्यान से सुनना भाई। अगर सबसे देखो, विष्णु जी भगवान हैं, वो मानव तो नहीं है। अगर मैं महावीर कहूं तो ये मानव है, अगर मैं ब्रह्मा कहूं तो ये भगवान है, तो मानव तो दो ही हैं। पूछा है मानव, कौन सा मानव जिसकी पूजा स्टैचू बनाकर की गई? तो याद रखना मेरे लाल, गौतम बुद्ध ऐसे पहले व्यक्ति हैं जो मानव थे और उनकी पूजा की गई है, उनकी पूजा की गई है। याद रखना 563 बीसी में यह आदमी जन्मा है, यह आदमी जन्मा है कपिल वस्तु में, लुम्बिनी में, लुम्बिनी में। और याद रखना 483 बीसी में कुशीनगर उत्तर प्रदेश में इस मानव की मृत्यु हुई है। तो याद रखना ये पहला मानव है जो एक मानव होते हुए भी भगवान है और उसकी प्रतिमा बनाकर पूजा की गई थी। यही तो क्वेश्चन है, इसी क्वेश्चन के लिए तो हम जी रहे हैं, यही क्वेश्चन तो पेपर में आया है। क्लियर? जल्दी आ रही है जी, एक 15 से 20 दिन में आ जाएगी। एलपीएस की टाइप चल रही है। ये गौतम बुद्ध है भाई साहब। अरे ये क्वेश्चन क्लियर? चलिए सुपर 2 सेकंड का सवाल, तैयार हो जाओ। किसका नाम यहां आएगा बोर्ड पर, ये फैसला अभी होगा, किसका नाम आएगा ये बताइए। जंदोवेस्ता कहां की सरकारी किताब है, कहां की किताब है जिसमें आर्यों के बारे में पता चलता है? जल्दी जल्दी जल्दी। जंदोवेस्ता ईरान। वर्षा, वर्षा ने कहा ईरान, गजब, गुड। वर्षा ने कहा ईरान, वर्षा ने कहा ईरान, वर्षा का नाम आ गया सामने भाई साहब। चलिए आपका भी नाम आएगा अभी कुछ देर बाद। हाँ ये सवाल बताइए। चलिए बहुत सुंदर, देखते हैं अब किसका नाम आएगा, अब अगले सवाल पर किसका नाम आएगा अभी देखता हूं मैं। चलिए अगले रेडी हो जाइए। बौद्धिक यानी बौद्ध धर्म, इंटेलेक्चुअल नहीं यार, इंटेलेक्चुअल नहीं, बुद्धा, बुद्धा लर्निंग, बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ, बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ शिक्षा का सबसे बड़ा केंद्र कौन सा था? यह क्वेश्चन है भाई साहब। बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ शिक्षा का सबसे बड़ा केंद्र कौन सा था? याद रखना भाई साहब, बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ नालंदा भी है लेकिन ऑप्शन में नहीं है। याद रखना, बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ भाई साहब विक्रमशिला भी है जो कि ऑप्शन में है। तो जब नालंदा ना हो तो विक्रमशिला के साथ जाना भाई साहब। और विक्रमशिला बिहार में पड़ता है भाई साहब, बिहार में, क्योंकि नालंदा है नहीं तब विक्रमशिला ले लो भाई साहब। वल्लभी, वल्लभी भी है भाई साहब गुजरात में, इसका भी नाम आता है भाई साहब गुजरात में, लेकिन यह विक्रमशिला से छोटा है। विक्रमशिला नालंदा से छोटा है, लेकिन यहां नालंदा ऑप्शन में नहीं है, तो विक्रमशिला आंसर कर दो। विक्रमशिला भागलपुर बिहार में पड़ता है भाई साहब। आइए, अगर नालंदा कहे तो ये नालंदा है, ये वही नालंदा है भाई साहब जिसको कुमार गुप्त ने बनवाया था, कुमार गुप्त ने। लेकिन भाई साहब एक कसाई बख्तियार खिलजी, बख्तियार खिलजी एक कसाई था, उस भाई साहब ने इस यूनिवर्सिटी को जलाकर राख कर दिया। और यह भाई साहब, यह गौरी का भी सेनापति था और यह ऐबक का भी सेनापति था भाई साहब, और इसने सत्यानाश किया भाई साहब। कुमार गुप्त ने बनवाया था। लेकिन धन्य है एपीजे अब्दुल कलाम, ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने पहल शुरू की कि नालंदा विश्वविद्यालय को दोबारा चलाया जाए, जिंदा किया जाए। और 2014 से भाई साहब एपीजे कलाम ने 2007 में पहल शुरू की थी भाई साहब, फाइनल 2010 में हुआ और 2014 से अगेन चालू हो गया, पढ़ाई हो रहा है भाई साहब, अब वहां पढ़ाई चल रही है। तो धन्य है एपीजे अब्दुल कलाम जिन्होंने दोबारा चालू करवा दिया। लेकिन भाई साहब कुमार गुप्त ने 412 एडी में इसको बनवाया था और बख्तियार खिलजी ने अपनी जिंदगी में 12वीं सेंचुरी में इसको बर्बाद कर दिया। और भाई साहब 2014 में चालू हो गया, इसका मतलब 21वीं सेंचुरी में चालू हो गया भाई साहब। बनाया गया था 5वीं सेंचुरी में, बर्बाद हुआ 12वीं सेंचुरी में और अगेन चालू हो गया 21वीं सेंचुरी में। तो ये सबसे बड़ा केंद्र है भाई साहब, लेकिन विकल्प में तो है ही नहीं। तो विकल्प में नहीं है तो विक्रमशिला ले लो। विक्रमशिला, विक्रमशिला ये है भाई साहब, धर्मपाल ने बनवाया था भाई साहब।
धर्मपाल ने। ये विक्रमशिला है भाई साहब। ये वल्लभी है भाई साहब, वल्लभी गुजरात में, ये भी केंद्र है। ये बामियान है भाई साहब, बामियान का बौद्ध स्तूप, ये केंद्र थोड़ी है, यहाँ पढ़ाई थोड़ी होता है। ये काशी का क्या नाम है, काशी का ज्योतिर्लिंग है भाई साहब, काशी ज्योतिर्लिंग है, ये काशी का ज्योतिर्लिंग है भाई साहब, यहाँ पढ़ाई थोड़ी होता है बौद्ध धर्म का। तो राइट आंसर जो है वो हमारा आपका ये काशी विश्वनाथ था। असली आंसर इसका विक्रमशिला है, लेकिन नालंदा होता तो राइट आंसर नालंदा होता भाई साहब। क्लियर? अरे क्लियर? अरे भाई साहब हाँ ग्यारह सौ तिरानवे में जलाया था, ठीक बात है। अरे क्लियर? हेलो हेलो, अरे जल्दी बताइए, बड़ा सुंदर बात है। नमस्कार जी, पानीपत से नमस्कार। आइए चलते हैं। ये सारा हो गया भाई साहब, ये भी हो गया, ये भी हो गया, बामियान का बौद्ध स्तूप, काशी विश्वनाथ भी हो गया। ये आंसर करना भाई साहब, इसका आंसर करो जल्दी, विद इन सेकेंड, फिर दो सेकेंड का क्वेश्चन, जल्दी बताइए, जल्दी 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 जल्दी, टाइम देते हैं आपको भाई साहब, जल्दी बताइए। क्या बात है, गजब गजब भाई साहब। कौन सा कथन सत्य है भाई साहब? देखते हैं कौन सा सत्य है। तुगलक वंश के राजाओं ने सबसे कम दिन तक राज किया। पागल है क्या? पागल है क्या यार? आप ये बताओ, एक गुलाम वंश है, गुलाम वंश 1206 से लेकर 1290 तक चौरासी साल राज किया। चलो गुलाम वंश राज किया। गुलाम वंश के बाद आया खिलजी वंश। गुलाम वंश के बाद दूसरा खिलजी, 1290 से लेकर 1320 तक राज किया, लगभग 30 साल, 30 साल। अब ये दूसरा नंबर है। तीसरा तुगलक वंश। तुगलक वंश 1320 से लेकर 1414 तक राज किया, लगभग लगभग चौरानबे साल, चौरानबे साल। ये तीसरे नंबर का है। उसके बाद आया सैयद वंश, सैयद वंश, और ये 1414 से लेकर 1451 तक, ये लगभग सैंतीस साल राज किया भाई साहब। उसके ये चौथे नंबर का था। उसके बाद भाई साहब लोधी वंश, लोधी वंश, और लोधी वंश 1451 से 1526 तक राज किया, ये लगभग 75 साल राज किया। और 1526 से लेकर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तक राज करने वाला मुगल, मुगल तो भाई साहब मुगलों की देखोगे तो 300 साल प्लस, लेकिन यहां मुगल की तो बात हो नहीं रही। तो ये देखो, लोदी 75 साल, सैयद 37 साल, तुगलक 94 साल, खिलजी 30 साल, गुलाम 84 साल। तो भाई साहब तुगलक सबसे ज्यादा दिन हो गया, जब मुगल ना हो तो, तो गलत है ये। खिलजी वंश के शासकों ने सबसे ज्यादा दिन तक राज किया। भाई साहब पागल हो क्या, 30 सबसे कम, इनमें देखो तो सबसे कम, मूर्ख बना रहे हैं ये। सैयद वंश के राजाओं ने तुगलक वंश के बाद राज किया। सैयद वंश के राजाओं ने तुगलक वंश के बाद, हाँ तुगलक पहले आए, सैयद बाद में, ठीक है ये ठीक है। लोदी वंश के राजाओं ने खिलजी वंश के बाद राज किया, सैयद के बाद लोदी, खिलजी के बाद लोदी कहां, खिलजी के बाद तो तुगलक, ये भी गलत भाई साहब, ये भी गलत, ये भी गलत। तो सही तो एक के है यानी सी, सही तो एक के है यानी सी। क्लियर है? हेलो, अरे क्लियर, अरे क्लियर भाई साहब, हेलो हेलो हेलो, खिजर खा, वाह, क्लियर। हे सर आप मानसी दोबारा सुन लेना इसको। रोहित को ब्लॉक करो, गिफ्ट मैसेज कर रहा है। ओ रोहित कौन है, रोहित को करो भाई ब्लॉक। चलिए बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। 2 सेकंड का क्वेश्चन तैयार रखना, 2 सेकंड का क्वेश्चन तैयार रहना भाई साहब। ये बताओ बुद्ध चरित्र किताब किसने लिखी है? बुद्ध चरित्र किताब किसने लिखी है? आंसर, बुद्ध चरित्र आंसर, हे भगवान, अशोक घोष, पूजा, पूजा बेनीवाल, पूजा बेनीवाल, पूजा ने आंसर कर दिया भाई साहब। सबसे पहले पूजा का आंसर आ गया भाई साहब, अब तो सारे ने रैली बांध दी। पूजा का आंसर आ गया भाई साहब पहले। चलिए बहुत सुंदर जवाब। ये क्वेश्चन कीजिए भाई साहब, ऐ है है दिल जीत लिया। ये सवाल लेटेस्ट, बिल्कुल लेटेस्ट रेलवे, और सारे लोग मैसेज कर रहे हैं कि सर जमा बस मस्जिद शाहजहां ने नहीं बनवाया था, शाहजहां ने बनवाया था 1650 और 1656 के बीच में। भाई साहब यहां ऑप्शन नहीं है, ऑप्शन नहीं है। और ये याद रखना, जरूरी नहीं है कि जामा मस्जिद पूरे भारत में केवल दिल्ली में है ना, जामा मस्जिद के नाम से कई हैं। शाहजहां से भी पहले नाम पड़ा है जामा मस्जिद का। और याद रखना, जौनपुर के राजा हुसैन शाह तुर्की ने शाहजहां जामा मस्जिद बनवाया था। ये जामा मस्जिद बनवाया भाई साहब पंद्रहवीं शताब्दी में, जबकि शाहजहां ने सत्रहवीं शताब्दी में बनवाया था। ये पंद्रहवीं में बनवाया भाई जामा मस्जिद। और ये भाई साहब यूपी में है, जौनपुर यूपी में है। हुसैन शाह तुर्की ने बनवाया था, ठीक है, हुसैन शाह तुर्की। चलिए, ये अपना दिल्ली वाला है, ये अपना दिल्ली वाला है भाई साहब, दिल्ली वाला है। अगला आता है हजार खंबा महल। अगला आता है भाई हजार खंबा, जो पहले आप कॉन्फिडेंट हो उसको लगाओ। हजार खंबा महल या हजार सितुन महल, याद रखना अलाउद्दीन खिलजी। हजार खंबा महल, हजार खंबा महल दिल्ली में है। आइए दिखाता हूं आपको हजार खंबा महल, हजार खंबा महल दिल्ली में है भाई साहब, हजार खंबा अलाउद्दीन खिलजी। बिल्कुल ठीक आंसर है भाई साहब, कोई दिक्कतें नहीं है। कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद, ये भी दिल्ली में है, कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक। आइए देखते हैं, आइए देखते हैं कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद, कुतुबुद्दीन ऐबक। भाई साहब जब बात करेगा झंझारी मस्जिद या झंझरिया मस्जिद, तो याद रखना जौनपुर, झझरिया मस्जिद जौनपुर। झझरिया मस्जिद कहां गया? झझरिया मस्जिद जौनपुर। भाई साहब याद रखना झझरिया मस्जिद जौनपुर। और पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है झाझरिया मस्जिद जौनपुर। और जब इब्राहिम सिरकी, इब्राहिम सिरकी जौनपुर यूपी। और जब आएगा मोठ मस्जिद सिकंदर लोदी का है भाई साहब, सिकंदर लोदी का है मोठ मस्जिद, सिकंदर लोदी, सिकंदर लोदी मोठ मस्जिद। ये झाझरिया है, उसका शायद अपलोड नहीं है, झाझरिया मस्जिद। तो याद रखना मेरे लाल, ये पेपर में क्वेश्चन सीधा आया हुआ है, मोठ मस्जिद सिकंदर लोदी। क्लियर? अरे क्लियर मेरे लाल, क्लियर भाई साहब? बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। जामा मस्जिद के नाम से केवल शाहजहां का नहीं है, आप ये मत सोचना केवल शाहजहां का है। ये question latest railway NTPC group D के पेपर में था भाई साहब, railway group D, railway group D के पेपर में था भाई साहब, याद रखना। भारत में प्रमुख सुपारी, सुपारी को बोलते हैं बीटल नट। अरे जो वो पान उन नहीं खाते, पान मसाला, पान मसाला, तो भाई साहब जो पान मसाला खाते हैं ना, वो सुपारी भी खाते हैं। और याद रखना सुपारी में कर्नाटक सबसे ऊपर है, फर्स्ट है कर्नाटक, फर्स्ट। केरल याद रखना इलायची, कार्डमम, इलायची, कार्डमम, इलायची, मसालों की रानी केरल को बोलते हैं। जम्मू कश्मीर केसर, केसर। और आजकल केसर, आजकल एक मशरूम आ रहा है गुच्ची, गुच्ची मशरूम बड़ा फेमस है भाई साहब, गुच्ची मशरूम, ये भी जे एंड के में पाया जाता है, इसके लिए फेमस है। पश्चिम बंगाल आपको पता है चावल, चोल बोलते हैं, और चोल माछ, चोल माछ उसमें फर्स्ट है। लेकिन पूछा है सुपारी, आंसर करो कर्नाटक, आंसर करो कर्नाटक। तंबाकू खाई के पान बनारस वाला, ऐसे होता है देखो खेती किस सुपारी का, ऐसे होता है कवर में, फिर इसको सुखा के ऐसे बनाया जाता है सुपारी को, ऐसे होता है पेड़ सुपारी का नारियल के तरह। और ये देखो ये इलायची, केरल इलायची, ये देखो केसर, केसर कश्मीर। और एक कश्मीर में गुच्ची मशरूम बड़ा फेमस हो रहा है भाई साहब, वो भी याद रखना, ये बड़ा फेमस है भाई साहब। अभी लेटेस्ट रेलवे का सवाल है, लेटेस्ट रेलवे का सवाल है, लेटेस्ट, जल्दी बताइए लेटेस्ट।
क्लास ओवर होगी भाई।
गोदना, गोदना देखो ऐसे होता है गोदना, अरे जो हाथ पर नहीं गुदवाते हैं, गोदना गोद दो, आजकल के लोग उसको टैटू बोलते हैं, टैटू, देखो टैटू, ये ऐसे इसको बोलते हैं टैटू। लेकिन पहले की जातियां होती थी गोदना गोदती थी, और एक स्पेशल कैटेगरी थी जो गोदना बनाती थी, उसे ओझा कैटेगरी कहते थे, ओझा जनजाति, ओझा जनजाति होती थी ओझा। और इन लोगों का काम था हाथों पर गोदना गोदना। और आजकल तो टैटू किसी से गोदना इस तरह की कलाकृति बनती थी, इस तरह के देखो ये चीज हाथ पर बना देते थे भाई साहब वो, लेकिन आजकल तो भाई साहब टैटू बनते हैं मशीन से, और ये लोग तो गोदना गोदते थे। तो भाई साहब ओझा जनजाति थी, ओझा मल्लाह मछली की जनजाति होती, मछली पकड़ने वाले, पकड़ने वाले। भील राजस्थान की है, राजस्थानी जनजाति है। गोंड जो जनजाति थी वो चावल वल भूनने का काम करती थी, भूनने का। मुरमुरा, मुरमुरा जो होते हैं, मुरमुरा जो चावल वल से बनता है मुरमुरा, उसको बनाने का काम करती थी गोंड जाति। मल्लाह मछली जाति है भील राजस्थान के। ओझा लोग स्पेशल ये गोदना गोदते थे। क्लियर? ओझा जनजाति है, नहीं वो दूसरे हैं, वो ब्राह्मण ओझा हैं। ब्राह्मणों की एक प्रजाति भी होती है, ये जनजातीय ट्राइबल्स हैं। अरे क्लियर? अरे बताइए ना। हेलो हाय मित्र, अरे बता दो यार। हेलो, चलिए बड़ी खुशी की बात है। ये क्वेश्चन बताइए भाई साहब, अरे क्लियर है? अरे वाह, क्या बात है, क्या बात है, क्रिस्टल क्लियर, क्या बात है, बहुत सुंदर। इसके बाद आएगा भारत का national atlas and thematic mapping. भाई जो एटलस होता है ना, एटलस जो मैप वैप बनाने का काम करते हैं, जैसे आप देखते हो ना गूगल मैप, तो आप किसी राज्य का मैप निकालते हो आप इंटरनेट पर, जैसे मान लो हरियाणा का मैप ढूंढो, यूपी का मैप ढूंढो, बिहार का मैप ढूंढो, वो सारा काम करते हैं ये लोग, national atlas and thematic matic thematic. याद रखना 1900 ये है, याद रखना भाई साहब, 1956 में इसका निर्माण हुआ था, लेकिन फिर ये बंद हो गया। 1956 में नेहरू जी ने इसका काम उठाया था कि ऐसा होना चाहिए कलकत्ता में, कलकत्ता में, कलकत्ता में। लेकिन याद रखना मेरे लाल, ये बंद हो गया, काम बंद हो गया। और उन्नीस में दोबारा चालू हुआ भाई साहब, दोबारा नेशनल एटलस थीमेटिक सेंटर, और ये कलकत्ता में है भाई साहब, कलकत्ता में है ये। पहले 1956 में चालू हुआ, बंद हो गया, फिर उन्नीस में। और इन्हीं का काम होता है मैपिंग करना, इन्हीं का काम होता है। अरे क्लियर, अरे क्लियर, बा बेटे मौज कर दी, क्या बात है, मौज कर दी। क्लियर भाई साहब? अरे वाह, चलिए ये वो है भाई साहब। आइए अगले क्वेश्चन, पहले एक क्वेश्चन बताइए दो सेकंड का, दो सेकंड का एक क्वेश्चन है, बताइए भाई साहब, आंसर करना है आपको, दो सेकंड का क्वेश्चन है। ये बताइए, अगर पेपर में क्वेश्चन आ जाए गुच्ची एक प्रकार का मशरूम है, खाने वाला खुम्बी, कहां पर इसकी प्रजाति सबसे ज्यादा पाई जाती है? गुच्ची, जल्दी। ये भाई साहब कुछ लोग ऐसे हैं जो यहां पढ़ने नहीं आए हैं, ये भाई साहब ये पढ़ने नहीं आए हैं, इनके माँ बाप ने यही ज्ञान दिया है कि तू जाके दूसरे को ये बोल ले। भाई साहब इन्हें ब्लॉक कर दो यार, मैं तो उसी में रह गया। कर्नाटक मारूंगा ना, जम्मू कश्मीर, भाई साहब मेरे को ना कुछ लोगों ने कंफ्यूज कर दिया, मैं नाम नहीं ले पाया। ये डे ड्रीम को थोड़ा ब्लॉक करिए तो ये थोड़ा सा ये पढ़ाकू तो लग नहीं रहे, ये चढ़ाकू लग रहे हैं। डे ड्रीम करो इन्हें ब्लॉक। चलिए भाई साहब, अब मैं ना गड़बड़ा गया, कोई बात नहीं। ये क्वेश्चन बताया, ओ माय गॉड, ये ssc में भी आया हुआ है, सीजीएल में, सीपीओ में भी आया हुआ है, और अब एनटीपीसी Railway में भी आ गया भाई साहब ये। और मैं पक्का है, हाँ तू जरूर पढ़ रहा है डे ड्रीम, ध्यान से सुनना, बड़ा फेमस चीज है। निम्नलिखित में से किस शहर को भारत का शून्य मील कहते हैं? आय हाय हाय, यार ध्यान से सुनना मेरे लाल, इस पर कई क्वेश्चन बना हुआ है, कई क्वेश्चन बना हुआ है शून्य मील पर। भाई साहब याद रखना, 1907 में एक अंग्रेज था मिंटो, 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 मिंटो टू, और उसने भारत का बंटवारा किया, भारत का क्षेत्र बांटा, और भाई साहब कई क्षेत्र बांट दिए मिंटो ने, मिंटो टू ने कई क्षेत्र बांटे भारत के। भाई साहब बीचों बीच में, बीचों बीच में आ गया नागपुर। ऐसे तो बीचों बीच में मध्य प्रदेश है, लेकिन जब मिंटो ने बांटा 1907 में, तो उस टाइम बीचों बीच में नागपुर आ गया, और नागपुर को ही संतरों का शहर कहते हैं, संतरा शहर। और भाई साहब वहीं पर एक पत्थर लगवा दिया शून्य मील का, शून्य मील, शून्य मील का यानी शून्य माइल का एक पत्थर लगवा दिया, और बोला कि हमारे अनुसार सबसे बीच में यही है। तो भाई साहब याद रखना आंसर नागपुर है, कहीं कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। ठोक दे मित्र बढ़ले मित्र, क्लियर? अरे वाह, क्लियर है? कह रहे क्लियर है भाई साहब? वाह मेरे लाल, वाह मेरे लाल, बड़ी सुंदर भाई साहब। एक, दो और तीन, चार सवाल हैं, लास्ट के चार सवाल रह गए भाई साहब, और ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। वह मुगल बेगम जिसके नाम पर फरमान और सिक्के, देखो फरमान जानते हो क्या होता है? फरमान, फरमान का मतलब होता है शाही आदेश, एक तरीके से पत्र, शाही पत्र, राजा के द्वारा बनाया गया पत्र। और सिक्का तो आप जानते हो। तो किस मुगल बेगम जिसका नाम फरमान और सिक्कों पर भी मिलता है? भाई साहब याद रखना नूर जहां, नूर जहां। मुमताज तो शाहजहां की पत्नी थी। राबिया उद दौरानी उर्फ बीबी औरंगजेब की थी, औरंगजेब की पत्नी थी। असमत बेगम, याद रखना असमत बेगम, एतमत दौला, एतमत दौला, एतमत दौला की पत्नी थी भाई साहब, एतमत दौला की। और इन्हीं की पत्नी एतमत दौला की पत्नी थी और इन्हीं दोनों की बेटी थी नूरजहां, जिसकी पहली शादी कलकत्ता में हुई थी, लेकिन शादी तोड़वा दिया जहांगीर ने। और जहांगीर की कई शादियां भाई साहब, और जहांगीर ने नूर जहां से शादी कर लिया, जिसका नाम मेहरुन निशा था पहले, मेहरुन निशा। अब तब नूर जहां पड़ गया और इनके नाम का पत्र, इनके नाम का सिक्का जारी किया। नूर जहां की मम्मी असमत बेगम थी, जो प्रसिद्ध थी इत्र बनाने के लिए भाई साहब, इत्र, फूलों से इत्र बनाने की परंपरा शुरू की इसने, फूलों से इत्र। और इन्हीं की बेटी नूर जहां है, नूर जहां। इनके पापा एतमत दौला, जिसका रियल नेम मिर्जा गयास बेग। और मिर्जा गयास बेग का मकबरा है आगरा में भाई साहब, जिसको बेबी ताजमहल कहते हैं, बेबी ताजमहल। और इस पर छोटी छोटी नक्काशियां की गई हैं, जिसे पीटा ड्यूरा कहते हैं, पीटा ड्यूरा। छोटी छोटी नक्काशियां, नक्काशी, उसे पीटा ड्यूरा कहते हैं, पीटा ड्यूरा। ये है भाई साहब, ये है भाई साहब, क्लियर। पूजा पांचाल कह रही है हरियाणा जी के, भाई साहब पहले ये पढ़ लो, हरियाणा जी के पहले ये पढ़ लो, उसके बाद मैं बात करूंगा, मैंने पढ़ लिया है। अरे क्लियर है भाई साहब? हेलो हेलो क्लियर? अरे बता दो ना भाई साहब, क्लियर? क्लियर है भाई साहब? इत्र, हाँ बा मेरे लाल, बहुत सुंदर। चलिए, ब्लू मार्मन यह एक तितली की प्रजाति है और 2016 में महाराष्ट्र सरकार ने इसको स्टेट तितली घोषित किया। हाँ ठीक है, ब्लू मार्मन तितली है। मुर्रा एक प्रकार की भैंस है जो हरियाणा में काला सोना के नाम से प्रचलित है, बिल्कुल ठीक है भाई साहब। गिर एक प्रकार की ऊंट की प्रजाति है ना भाई साहब, ये तो गाय और भैंस की प्रजाति है भाई साहब, जिसमें गाय फेमस है इसकी। और लेगहॉर्न एक मुर्गी की प्रजाति है जो सबसे ज्यादा अंडे देने के लिए प्रचलित है, बिल्कुल इटली में पाई जाती है भाई साहब, बिल्कुल फेमस है भाई साहब। लेकिन पूछा क्या है, गलत। तो मुर्रा एक पर, ना, गिर ऊंट है ना, गलत है, गलत है। देखो ये ब्लू मार्मन है, ये ब्लू मार्मन बड़ा खतरनाक तितली है, ये ब्लू मार्मन एक नई तितली है भाई साहब, ब्लू मार्मन। ये भाई साहब मुर्रा है, सबसे ज्यादा दूध देने वाली भैंसिया, भैंसों में सबसे ज्यादा दूध देती है भाई साहब ये।
ये गीर गाय गुजरात में पाई जाती है भाई साहब, और इंडिया में सबसे ज्यादा दूध देने वाली, इंडिया में, विश्व में नहीं, विश्व में तो होलस्टीन है, होलस्टीन, होलेस्टीन नीदरलैंड में पाई जाती है, यूएसए में पाई जाती है होलेस्टीन, सबसे ज्यादा दूध देने वाली विदेशों में, इंडिया में गीर। और सबसे ज्यादा दूध देने वाली भैंसिया इंडिया प्लस वर्ल्ड दोनों में मुर्रा है। सबसे ज्यादा दूध देने वाली बकरिया वर्ल्ड हो या इंडिया हो, आंसर लगा देना यमुना पारी, यमुना पारी बकरिया, इंडिया हो वर्ल्ड हो यमुना पारी। सबसे ज्यादा दूध देने वाली ऊँटनी, ऊँटनी काबुल ऊँटनी, इंडिया ए, काबुल ऊँटनी वर्ल्ड में, इंडिया में थोड़ी है ये। सबसे ज्यादा दूध देने वाली गधी, गधी याद रखना हलारी। भाई साहब इंडिया वर्ल्ड का पहला ऐसा देश बना है जो गधी के दूध का डेयरी खोला है हिसार में। सात हजार रुपए पर लीटर दूध है भाई साहब हलारी डोंकी का, सात हजार रुपए पर लीटर भाई साहब इस हलारी गधी का, इतना फेमस है, हिसार में खुला है भाई साहब सेंटर, और आप बात करते हो गधी का। सबसे ज्यादा अंडे देने वाली लेग हॉर्न इटली में पाई जाती है भाई साहब, लेग हॉर्न, ये है वो मुर्गिया। और भारत में सबसे ज्यादा फेमस है कड़कनाथ मुर्गा, जिसका अंडा फेमस है, काला काला। क्लियर? गिर, हाँ गिर गधों का। अरे क्लियर है भाई साहब, गिर, गिर नेशनल पार्क भी है हाँ गुजरात में, जो एशियाटिक लायन के लिए फेमस है। अरे क्लियर है भाई साहब? अरे वाह मेरे लाल, क्या बात है, क्या बात है। चलिए एक दो सेकंड का क्वेश्चन बताइए इस बार, इस बार आंसर आना चाहिए भाई साहब, और देखते हैं पुरुष या लड़की। चलिए याद रखना मेरे लाल, एक क्वेश्चन आएगा जो सबसे फेमस होगा। ये बताइए शून्य मील कहां पर है? शून्य मील, शून्य मील, शून्य मील। नागपुर, सोकेब खान, सोकब खान, सोकब खान साहब का आया भाई साहब, सोकब खान नागपुर, सोकब खान। ये बताइए भाई साहब कौन सा गलत है?
कौन सा गलत है? हरपेटोलॉजी, भाई साहब जो जानवर रेंग के चलते हैं, रेंग के, जैसे सांप, जैसे सांप, कछुआ, छिपकली, क्रोकोडाइल, ये सब के सब हेपेटोलॉजी स्टडी कहलाती है। अगर आप ये पढ़ाई करोगे तो रेंगने वाले जानवरों के बारे में पढ़ोगे, बिल्कुल ठीक है भाई साहब। अगर आप एंटोमोलॉजी पढ़ोगे तो भाई साहब कीट पतंगों के बारे में पढ़ोगे, छोटे छोटे, ये देखो सांप है भाई साहब, ये छोटे छोटे कीट पतंगों, छोटे छोटे तितली पितली, इन सब के बारे में पढ़ोगे तो वो आएगा एंटोमोलॉजी, ठीक है। And anatomy, anatomy this is the study of body, full body, anatomy full body, सारे शरीर के बारे में, एनाटॉमी सारे शरीर के बारे में, बिल्कुल ठीक है भाई साहब, इसमें गलती क्या है, बिल्कुल ठीक है। साइकोलॉजी किडनी के बारे में ना भाई साहब, साइकोलॉजी का मतलब होता है मनोविज्ञान, दिमाग के बारे में भाई साहब, मनोविज्ञान। किडनी के बारे में तो भाई साहब नेफ्रोलॉजी होता है, नेफ्रोलॉजी, नेफ्रोलॉजी गलत है, साइकोलॉजी नहीं होता। ये देखो, ये होता है साइकोलॉजी, साइकोलॉजी। ये देखो, ये, ये डॉक्टर नहीं है, साइकोलॉजिस्ट है, ये छोरी है, हरियाणा एस्टेट का फॉर्म भरी है भाई साहब, और इसको बता दिया खट्टर साहब ने कि सात साल की वैलिडिटी थी, थारा पुराना वाला कैंसल। भाई साहब डिप्रेशन में आ गई और गई इनके पास, इन्होंने बोला जाने दे कोई बात ना बेबे, दोबारा पेपर दे दिए, जाने दे, दोबारा पेपर दे दिए। तब तक अगले दिन भाई साहब, अगले दिन अखबार में आया कि जो लोग एस्टेट पहले पास किए हैं उनका लाइफ टाइम है। भाई साहब ये दोबारा गई साइकोलॉजिस्ट के पास, बोला जी मैं तो ठीक हो गई। बोला मैंने कहा था ना लाडली टेंशन ना ले, वो डॉक्टर ने भी कहा था टेंशन ना ले, हो गई ना पास। तो भाई साहब ये साइकोलॉजी, जब आदमी डिप्रेशन में जाता है तो साइकोलॉजिस्ट ठीक करते हैं भाई साहब। क्लियर? अरे क्लियर मेरे लाल, वाह बेटे मौज कर दी। ओ my God. Rigveda, Rigveda याद रखना मेरे लाल, ऋग्वेद का मतलब होता है कि आपका प्रार्थना, प्रार्थना। यजुर्वेद का मतलब होता है कर्मकांड, कर्मकांड मरने के बाद जो होता है। सामवेद का मतलब होता है संगीत, सा रे गामा। और अथर्ववेद का मतलब होता है जादू टोना। ठीक तो है भाई साहब, ए का चार, ए का चार, या तो ये या तो ए, कोई बात ना। बी का दो, बी का दो, यहां तो एक है, गलत, बी का दो, ए सही है भाई साहब, ए, ए सही है भाई साहब।
चलिए, ये मेरा शायद सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, बिल्कुल सेकंड लास्ट क्वेश्चन है भाई साहब। भारत में तेल की पहली रिफाइनरी कब लगी थी? याद रखना, याद रखना 1901, 1901 लॉर्ड कर्जन था, लॉर्ड कर्जन। और असम में एक जगह है डिगबोई, वहां पर पहली बार लगा था भाई साहब। 1901 लॉर्ड कर्जन था और उसके समय में डिगबोई में लगा था भाई साहब। और डिगबोई पड़ता है भाई साहब, ये आपका पड़ता है असम में, और ये घटना 1901 की है भाई साहब, जब लॉर्ड कर्जन साहब थे और उनके नेतृत्व में ये लगा था भाई साहब। बिल्कुल ठीक बात है भाई साहब। लास्ट क्वेश्चन आपके सामने, लास्ट क्वेश्चन आपके सामने भाई साहब। और यह क्वेश्चन चाहे या तो 1 करोड़ का सवाल था या तो 7 करोड़ का सवाल था केबीसी का भाई साहब। लास्ट क्वेश्चन है ये आज का। चलिए सी, अच्छा टर्टल, वाह बेटे मौज कर दी। चिंपांजी, ध्यान से सुनना भाई साहब। आज तक धरती से ऊपर 5 जानवर गया है भाई साहब, धरती से ऊपर 5 गया है। ये लाइका, लाइका, लाइका एक कुतिया थी भाई साहब, कुतिया लाइका। और लाइका 1957 में रसिया के द्वारा भेजा गया था भाई साहब, रशिया के द्वारा। और यह बाद में जाकर मर गई और स्पेस शटल 1958 में आया भाई साहब लाइका। ये चिंपांजी भाई साहब, चिंपांजी जिसको हम बोलते हैं, हम या हैम, हैम। और याद रखना मेरे लाल, ये 1961 में हैम साहब, 1961 में हैम साहब गए हुए थे अंतरिक्ष में, और इसको यूएसए ने भेजा था भाई साहब, हैम को यूएसए ने भेजा था भाई साहब। ये 1961 की बात है भाई साहब। उसके बाद मेरे लाल तीसरा 1963 में भाई साहब फ्रांस ने भेजा, और फ्रांस में एक बिल्ली को भेजा भाई साहब, एक बिल्ली को 1963 में एक बिल्ली को भेजा भाई साहब। उसके बाद 1968 में रसिया ने, सोवियत संघ ने एक कछुआ को भेजा भाई साहब, कछुआ को। और याद रखना भाई साहब, 2018 में कुछ अलग-अलग देश मिलकर, कई देश मिलकर और भाई साहब 20 चूहे भेजे, 20 चूहे भेजे गए हैं भाई साहब, और 2021 में उनका रिजल्ट आया भाई साहब। तो आज तक ये आदमी गए हुए हैं भाई, ये जानवर गए हुए हैं, ये कुत्ता, ये कुतिया यानी कुत्ता ब्रीड, ये चिंपांजी, ये चूहा, ये कछुआ, ये बिलोटनी। याद रखना भाई साहब, ये भी मर गया जाके वहां भाई साहब, बिलोटनी भी वहां हरकत की मर गई। इसमें से कुछ भारत अभी आए नहीं है। चिंपांजी वापस आ गया भाई साहब, कुछ दिन बाद मरा। कछुआ भी भारत आ गया, वापस आ गया भाई साहब। लेकिन याद रखना, सवाल क्या पूछा है, धरती से चंद्रमा पर। तो याद रखना भाई साहब, ये जो लाइका था, लाइका, याद रखना, जो लाइका था यानी जो कुतिया थी, वो स्पेस में गई थी भाई साहब, चंद्रमा पर नहीं गई थी भाई साहब। ये चिंपैंजी जो है वो स्पेस में गया था भाई साहब, वापस भी आ गया, चंद्रमा पर नहीं गया था भाई साहब। ये बिलोटनी स्पेस में गई थी भाई साहब, चंद्रमा पर नहीं गया था भाई साहब। ये चूहे स्पेस में गए थे भाई साहब, चंद्रमा पे नहीं गया था। और ये कछुआ जो जाकर भी वापस आ गया, याद रखना ये चंद्रमा पर गया था, चंद्रमा पर गया था भाई साहब। तो ये क्वेश्चन है भाई साहब, क्लियर? हो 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 नीरज दहिया, ऐसे कैसे मिलेगा आपको, तो आना पड़ेगा ना, ऐसे कैसे मिलेगा भाई साहब, आप बताओ। आप लोगों के जो हरकत थे उस दिन आप खुद बताओ। आप मिलो तो परिवार, आप आओ फैमिली के साथ, फिर मिलते हैं, बात करते हैं उस पे। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन भाई साहब, जाते जाते याद रखना, भारत का पहला ऑयल रिफाइनरी किस अंग्रेज के समय में? ऑयल रिफाइनरी बताइए आंसर, जल्दी बताइए। डिगबोई गौरव नहीं, आपका अंग्रेज का नाम बताना है। कर्जन, गुड्डू, गुड्डू ने ये इतिहास रच दिया लास्ट क्वेश्चन का आंसर करके। बाय बाय, अलविदा, फिर मिलते हैं, नमस्कार मित्रों। चलिए बहुत बढ़िया भाई साहब, नमस्कार। और आप लोग, आप लोगों के लिए क्लास होता है भाई साहब, और आप लोग अगर स्क्रीनशॉट नहीं लगाएंगे, लाइक नहीं करेंगे, कैसे गुजारा चलेगा भाई साहब। चलिए नमस्कार।